तो भाई यह इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आपका गेम पबसी मोबाइल चलते चलते बीच में बंद क्यों हो जाता है चलते चलते गेम वापस होम स्क्रीन पे क्यों आ जाता है तो यह इसका सॉलुशन जानने के लिए देखे पूरे वीडियो को तो नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अंकित स्वागता आप सब लोगा टेमिंग टीवी पे तो इसके लिए करना क्या होगा आपको सबसे पहले अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाना पड़ेगा सेटिंग्स में जाने के बाद आप अपने मोबाइल की जो भी अलग-अलग मोबाइल में सबसे अप 영상을 साते हैं जहां पर आपको सारी अप्लीकेशन ritons मिल जाती है उस पर जाना पड़ेगा तो मेरे मोबाइल में अप्लीकेशन मेनेजर ये रहा अप मैनेजर तो मैं इसमें जाने के बाद आपको सीधा अपना PUBG Mobile एप सर्च करना है कि इसके अंदर वो एप कहा है तो इसको सर्च करने के बाद उसको ओपन कीजिए डिरेक्टली यहां से तो मैं इसको सर्च करता हूं दूए तो यह रहा में रहा है PUBG Mobile तो इसको सर्च करने के बाद यह देखे यह सारा इंटरफेस आ गया जाना होता यह देखे हैं तो उसमें सबसे उपर वावाला और स्टोरेजे तो आपको सीपल फ्यूंस सब्से आपको सिर्स में जाने के बाद यह देखे यहां पर यह रहरा पर यह नीचे वाला आ गया ना था मेरे मुबाइल में अभी मैंने पूरा इसको क्लियर कर दिया उसको क्लियर करने के बाद अगला स्टेप आपको करना क्या होगा आपको जाना है आपको जाने के बाद आपका जो मुबाइल का स्टोरेज है उसमें जाना पड़ेगा अभी तो आप इसी फब्जी मुबाइल application के storage में गए थे अभी यह देगे यहीं पर मेरा यह वाला option storage space जो आपके मोबाइल में कहीं भी आता होगा उसको क्लिक कीजिए तो अब मैं जाओंगा मेरे clean up storage में यह देखे यहां पर आप देख सकते है clean up storage तो इसमें जाने के बाद जो मेरे मोबाइल में और भी जो trace बर रहा है और भी जो cache files है बाकी सारी applications के उन में यह भी include हो जाता है तो आपने pubsy mobile के तो सारे वो clear करी दिए यह देखे यहां पर मैं उपर यूपर देख सकता हूं empty trace जो मेरा 613 MB है तो मेरे को इसको क्लीन करना पड़ेगा इसको मैं सीधा open करता हूं यह देखें कैचे जंक इसमें temporary files होती है यूजलेज एपिकेज होती है तो आपके जो भी एपिकेज काम की नहीं है वो भी आपको यहां से 613 MB clear कर देनी है तो मैं भी यहां पर इसको clear कर देता हूं यह देखें यहां पर यह ट्रेस पर clear हो जाएगा तो यह यह दो स्टेप आपको करने हैं तो यह दो स्टेप देखिए आपको दिन में एक बार करना ही पड़ेगा आपका गेम चालू करने से से पहले करना ही पड़ेगा क्योंकि यह आपके मोबाई की वज़े से प्रोब्लम आ रही है और आपके storage को भी आपको लगबग empty रखना ही अगर आपके मोबाई के रेम कम zb है या तीन zb है या दो जी भी रेम मोबाई आपका है तो इसकी वज़े से आपको तोड़ा इंटरनल स्पेस भी खाली रखना पड़ेगा जिसकी वज़े से गेम के ओपर ज्यादा लोड ना पड़ेगा और इसके लिए गेम पर लोड नहीं पड़ना चाहिए उसके लोड बढ़ रहा है तब ही वह बीच-वीच में चलता चलता बंद हो रहा है लेकिन आपको दिन में यह दो स्टेप करने पड़ेंगे आपके मोबाइल से यह दोनों चीज आपको क्लियर कर देनी है अगर आपको गेम सही और स्मूथ चलाना है तो अगर फिर भी आपका गेम बंध होने का चांस है लेकिन बंध होता है वापस से आप इसको जाई है यहां पर सेटिंग में सेटि कि टंप्रेरी सॉल्यूशन आपके पास कम रेम वाला मोबाइल है जिसके लिए आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं वीडियो चलोगा तो या लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर नहीं किया हो तो